अगर आप अपना या फिर अपने बच्चों का अगर जन्म प्रमाण पत्र जो Birth Certificate होता है वो अगर आप बनवाना चाहते हैं तो आज का ये वीडियो आपके लिए है। आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप अपना या फिर अपने बच्चों का जो जन्म प्रमाण पत्र होता है, जो Birth Certificate होता है, वो आप किस प्रकार से बनवा सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगा कि अगर आपके जो बच्चे हैं उनका जो जन्म है वो अगर हॉस्पिटल में हुआ है, चाहे वो गवर्नमेंट हॉस्पिटल हो या फिर प्राइवेट हॉस्पिटल हो, तो आप उनका जन्म प्रमाण पत्र किस प्रकार से बनवाओगे। इसके अलावा ऐसे बच्चे जो कि चार पांच साल के हो गए हैं और उनका जो जन्म है वो किसी हॉस्पिटल में नहीं हुआ है, बल्कि उनका जो जन्म है वो हॉस्पिटल के अंदर ना होकर घर पर ही हुआ था, तो उनका जो जन्म प्रमाण पत्र है वो आपको किस प्रकार से बनवाना है। इसके अलावा ऐसे लोग जो कि पहले कभी पैदा हुए थे और वो अपना जन्म प्रमाण पत्र बनवाना भूल गए या फिर किसी कारणवश उनका जो जन्म प्रमाण पत्र है वो पहले नहीं बन पाया था और अभी वो जन्म प्रमाण पत्र बनवाना चाहते हैं, तो वो किस प्रकार से उनका जन्म प्रमाण पत्र बनवाएंगे। अब सबसे पहले हम बात करते हैं कि ऐसे बच्चे जिनका जो जन्म है वो किसी प्राइवेट हॉस्पिटल में या फिर किसी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में हुआ है, तो उनका जो जन्म प्रमाण पत्र है वो आपको किस प्रकार से बनवाना है। ऐसे बच्चे जो किसी हॉस्पिटल में होते हैं, आजकल ज्यादातर हॉस्पिटल ऐसे हो गए हैं जिन हॉस्पिटल में आपका बच्चा पैदा होता है वही हॉस्पिटल आपको आपके बच्चे का जन्म प्रमाण पत्र बनाकर दे देता है। अगर वह वाला हॉस्पिटल आपको अपने बच्चे का जन्म प्रमाण पत्र बनवा कर नहीं देता है तो आपको क्या करना है, आपके बच्चे का जहां पर भी जन्म होता है उस वाले हॉस्पिटल का जो नगर निगम क्षेत्र होता है या फिर जो नगर पालिका क्षेत्र होता है, उस वाले नगर निगम क्षेत्र में या फिर नगर पालिका क्षेत्र का जो रजिस्ट्रार ऑफिस होता है वहां पर आपको जाना होता है और वहीं से उस बच्चे का जो जन्म प्रमाण पत्र है वो इशू किया जाता है। यह तो बात हो गई ऐसे बच्चों की जिनका जो जन्म है वो किसी प्राइवेट हॉस्पिटल में हुआ है या फिर गवर्नमेंट हॉस्पिटल में हुआ है। लेकिन ऐसे बच्चे जिनका जो जन्म है ना तो किसी प्राइवेट हॉस्पिटल में हुआ ना ही किसी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में हुआ, उनका जो जन्म है वो घर पर ही हुआ है। इसके अलावा उनकी जो एज है वो भी पाँच दस साल पुरानी है, मतलब उनका जो जन्म है आज से पाँच दस साल पहले हो चुका था, उस टाइम उन्होंने उनका जो जन्म प्रमाण पत्र है वो नहीं बनवाया था, लेकिन अभी उनको जन्म प्रमाण पत्र की जरूरत पड़ गई है तो वो उनका जन्म प्रमाण पत्र किस प्रकार से बनवा पाएंगे। इसके अलावा ऐसे लोग जिनकी एज बीस पच्चीस साल हो गई है और उनको जन्म प्रमाण पत्र की जरूरत पड़ गई है, उनका भी जो जन्म है वो किसी हॉस्पिटल में ना होकर घर पर ही हुआ था, तो उनका जो जन्म प्रमाण पत्र है वो भी आप किस प्रकार से बनाएंगे। तो ऐसे लोग जिनका जो जन्म है वो हॉस्पिटल में नहीं हुआ है बल्कि उनका जो जन्म है वो घर पर हुआ है, तो ऐसे लोग ऑनलाइन ही अपना जो जन्म प्रमाण पत्र है वो बनवा सकते हैं। ऐसे लोगों को ऑनलाइन ही उनका एक फॉर्म फिलअप करना है और ऑनलाइन ही उनका एक फॉर्म फिलअप होने के बाद उनका जो जन्म प्रमाण पत्र होता है वो बनकर तैयार हो जाता है। अगर आप भी ऐसे व्यक्ति का जन्म प्रमाण पत्र या फिर ऐसे बच्चे का जन्म प्रमाण पत्र बनवाना चाहते हैं जो किसी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में या फिर प्राइवेट हॉस्पिटल में नहीं हुआ है बल्कि घर पर हुआ है, तो आप उसका जन्म प्रमाण पत्र किस प्रकार से बनवा सकते हैं, तो उसका कंप्लीट प्रोसेस जानने के लिए चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन की ओर।
आपको अपना या किसी का भी जन्म प्रमाण पत्र Birth Certificate बनाने के लिए सबसे पहले आपको कोई भी एक ब्राउजर अपने मोबाइल फोन में या कंप्यूटर में आपको ओपन करना है और वहां पर आपको गूगल में जाके सर्च करना है सी आर एस। यह लिखकर आप सर्च करेंगे। उसके बाद आपके सामने जो फर्स्ट नंबर वाली लिंक आएगी सिविल रजिस्ट्रेशन सिस्टम वाली, आपको इस वाली लिंक पर क्लिक करना है। जब आप यहाँ पर क्लिक करोगे, यहाँ पर क्लिक करते ही आप बर्थ एंड डेथ रजिस्ट्रेशन की जो ऑफिशियल वेबसाइट है आप इस वाली वेबसाइट पर रिडायरेक्ट हो जाओगे। वेबसाइट है वो सेंट्रल गवर्नमेंट की वेबसाइट है। इसी वाली वेबसाइट से आप किसी भी राज्य से बिलोंग करते हो, आप किसी भी राज्य के हो, सभी राज्यों के यहाँ पर जन्म प्रमाण पत्र आप Online अप्लाई कर सकते हो। आपको परफेक्ट जिस राज्य के आप हो उस वाले राज्य की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाने की जरूरत नहीं है। सेंट्रल गवर्नमेंट की इसी वाली वेबसाइट से आप सभी राज्यों के लिए अपना Birth Certificate अप्लाई कर सकते हो। अब आपको अपना Birth Certificate अप्लाई करने के लिए, बनवाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर आपको राइट साइड में लॉगिन करने के लिए बोल रहा है, आपसे यूजर आईडी और पासवर्ड मांग रहा है। अगर आप इस वाली साइट पर पहले कभी आ चुके हैं और आपने अपना अकाउंट क्रिएट कर रखा है, इसमें रजिस्ट्रेशन कर रखा है, तो आप डायरेक्ट यहाँ पर यूजर आईडी डालेंगे, पासवर्ड डालेंगे, कैप्चा कोड डालेंगे और डायरेक्ट लॉगिन हो जाएंगे। लेकिन अगर आप इस वाली साइट पर पहली बार आ रहे हैं तो सबसे पहले यहाँ पर आपको अपना एक अकाउंट क्रिएट करना होगा। तो अकाउंट क्रिएट करने के लिए नीचे आपको ऑप्शन मिल रहा है जनरल पब्लिक साइन अप का, तो सिंपली आप इस पर क्लिक करेंगे। जब आप यहां पर क्लिक करोगे, यहां पर क्लिक करते ही आप यहां पर देख सकते हो, यहां पर ऊपर लिखा हुआ है साइन अप का ऑप्शन यहां पर है। इसके अलावा यहां पर लिखा हुआ है only domiciliary home house birth death can be report through this portal within 21 days of the occurrence of the event and to the registration unit where portal is using being used for registration of birth and death. यहां पर लिखा बताया गया है कि आपको यहां पर बर्थ एंड डेथ का जो रजिस्ट्रेशन अगर आपको करना है, जन्म प्रमाण पत्र आपको बनवाना है, Birth Certificate अगर आपको बनवाना है, तो आपको इस वाले पोर्टल में 21 दिन के अंदर अंदर आपको यहां पर रजिस्ट्रेशन कर देना है। अगर 21 दिन से ज्यादा भी हो गया है तो भी आप यहां पर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सबसे पहले यहां पर आपको अपना जो साइन अप है वो आपको करना होगा। तो उसके लिए यहां पर यूजर नेम पूछा जा रहा है, आप अपने हिसाब से यहां पर अपना एक यूजर नेम सेट करेंगे।
उसके बाद यहाँ पर आपसे ईमेल आईडी पूछी जा रही है, आप ईमेल आईडी डालेंगे, यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर डालेंगे। यहाँ पर जो भी आपका डेट है, जिस डेट को आप यह बना रहे हो वह वाली डेट आप यहाँ से सिलेक्ट करोगे। इसके अलावा यहाँ पर आपका जो भी स्टेट है, स्टेट आप सिलेक्ट करोगे। यहाँ पर आप अपना डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करोगे। यहाँ पर आप अपना जो भी तालुका है वो सिलेक्ट करोगे। यहाँ पर आप अपना विलेज सिलेक्ट करोगे। यहाँ पर आप अपना जो भी हॉस्पिटल है, जो भी नगर पालिका क्षेत्र में आता है या फिर आपका विलेज क्षेत्र में आता है, वो आप यहाँ से जो यूनिट है वो सिलेक्ट करोगे। इसके अलावा यहाँ पर आपको कैप्चा कोड दिख रहा है, ये वाला कैप्चा कोड आप यहाँ पे डालोगे। उसके बाद रजिस्टर पर क्लिक करोगे, लिखा हुआ आ जाएगा साइन अप मैसेज और नीचे लिखा हुआ आ जाएगा thank you for registering, please check your email to activate your user ID. अब आपको क्या करना है, आपने जो ईमेल आईडी दी है उस वाली ईमेल आईडी को आपको ओपन करना है। आपकी जो ईमेल आईडी है उस पर आपको एक लिंक मिला है, साथ ही आपकी जो यूजर आईडी है वो वहां पर सेंड कर दी गई है। अब आपको आपकी जो ईमेल आईडी है उस वाली ईमेल आईडी को आपको ओपन करना है। आपको अपनी ईमेल आईडी पर कुछ इस तरीके का एक मेल देखने को मिला होगा। यहाँ पर लिखा हुआ होगा जो भी आपका नेम है वो लिखा हुआ होगा, वो लिखा हुआ होगा registered successfully as general public और यहाँ पर आपका स्टेट का नाम होगा। इसके अलावा जो भी आपकी यूजर आईडी होगी इस वाली यूजर आईडी को यहाँ पर दिखाया गया होगा। आप इस वाली यूजर आईडी को कॉपी कर सकते हैं। इसके अलावा नीचे लिखा हुआ है please click here to reset your password, मतलब आपको यहाँ पर यूजर आईडी तो मिल गई है लेकिन आपको यहाँ पर पासवर्ड नहीं मिला है, तो पासवर्ड लेने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक here पर क्लिक करना है। अब आप क्लिक here पर क्लिक करोगे, क्लिक here पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पर आपके सामने लॉगिन का ऑप्शन आ चुका है। अब आपको क्या करना है, जो आपको यूजर आईडी इस जो मेल आपने दी है इस वाली मेल में जो आपको यूजर आईडी मिली थी उस वाली यूजर आईडी को आपको यहाँ पे डालना है। और यहाँ पर आपसे पासवर्ड पूछ रहा है तो यहाँ पर आप अपने हिसाब से कोई भी एक पासवर्ड सेट कर सकते हैं। यहाँ पर आपके लिए जो पासवर्ड का एग्जाम्पल दिया गया है यहाँ पर आप देख सकते हो। यहाँ पर इस तरीके से आपको पासवर्ड सेट करना है, मतलब पासवर्ड आप यहाँ पर अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। ऊपर आप पासवर्ड सेट करेंगे, वापस से आपको पासवर्ड यहाँ पर कंफर्म करने के लिए वापस से जो आपने ऊपर पासवर्ड डाला है वही आपको वापस से नीचे डालना है। उसके बाद कैप्चा कोड जो आपको यहाँ पर दिख रहा है ये वाला कैप्चा कोड आपको इस वाले बॉक्स में डालना है और उसके बाद सबमिट पर क्लिक करना है। बाद यहाँ पर लिखा हुआ आ जाएगा यूजर पासवर्ड अपडेटेड सक्सेसफुली। अब आपको क्या करना है, जो आपको यूजर आईडी मिली है वह वाली यूजर आईडी आपको यहाँ पे डालनी है, जो पासवर्ड आपने बनाया है वह वाला पासवर्ड आपको यहाँ पे डालना है, यहाँ पर आपको कैप्चा कोड डालना है और यहाँ पर आपको लॉगिन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने इस तरीके का डैशबोर्ड आ जाएगा। अब आपको अपना जन्म प्रमाण पत्र बनाने के लिए अब आपको यहाँ पर ऑनलाइन अप्लाई करना है। अप्लाई करने के लिए यहाँ पर आपको राइट साइड में ऑप्शन मिलेगा बर्थ का। बर्थ के जस्ट नीचे आपको ऑप्शन मिल जाएगा एड बर्थ रजिस्ट्रेशन का, तो सिंपली आप इस पर क्लिक करेंगे। जब आप यहाँ पर क्लिक करोगे, यहाँ पर क्लिक करते ही आप देख सकते हो आपके सामने बर्थ रजिस्ट्रेशन का एक फॉर्म खुल के आ चुका है। सबसे पहले यहाँ पर आपसे आपका जो भी लैंग्वेज है वह वाली लैंग्वेज आपसे पूछी जा रही है। आप यहाँ पर हिंदी इंग्लिश अपने हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे हम इंग्लिश सिलेक्ट रहने देते हैं।
उसके बाद सेलेक्ट सेकेंडरी लैंग्वेज आपको यहाँ पर नन रहने देनी है। उसके बाद फॉर्म नंबर आपको नन रहने देना है, कोई नहीं डालना है। उसके बाद रिपोर्टिंग डेट आपसे पूछी जा रही है, आप इसको कब रिपोर्ट कर रहे हो, मतलब कब डाल रहे हो, वो डेट यहाँ पर आ चुकी है। अब आपको नीचे स्क्रॉल करना है और अब आपको आपका जो भी Birth Certificate की जो डिटेल्स है, जिसका आप जन्म प्रमाण पत्र बना रहे हो, उसकी जो भी डिटेल्स है, बच्चे की या फिर बड़े की जिसका आप बना रहे हो, उसकी जो भी पर्सनल डिटेल्स है, नाम वगैरह, वो अब आपको यहाँ पर डालना है। सबसे पहले यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ पूछी जा रही है। जो भी बच्चा जब पैदा हुआ है उसकी जो डेट थी वह वाली डेट आप यहाँ से कैलेंडर से सिलेक्ट करोगे और यहाँ पर उसकी डेट लिख दोगे। जैसे हम यहाँ पर दो लिख देते हैं, दो जो डेट है वो हमने यहाँ पर लिख दी है। इसके अलावा उसका जो भी जेंडर है, मेल फीमेल जो भी है वो अपने हिसाब से यहाँ पर सिलेक्ट करोगे। इसके अलावा उसका जो फर्स्ट नेम है, फर्स्ट नेम आप यहाँ पे लिखोगे। उसका जो मिडल नेम है, मिडल नेम लिखोगे। उसका लास्ट नेम है, लास्ट नेम लिखोगे। अगर इसके अलावा आपने उस व्यक्ति का अगर आधार नंबर, जो आधार कार्ड है वो बनवा रखा है तो आप यहाँ पर उसका आधार नंबर भी लिख सकते हो। इसके अलावा आप इसको नीचे स्क्रॉल करेंगे। जब आप इसे नीचे स्क्रॉल करेंगे, अब आपसे पूछा जा रहा है प्लेस ऑफ बर्थ, मतलब बच्चे का जो जन्म है वो कहां पर हुआ था। तो सबसे पहले यहाँ पर प्लेस ऑफ बर्थ पूछा जा रहा है, यहाँ पर आपको सिलेक्ट करोगे और यहाँ पर आपको घर को सिलेक्ट कर लेना है, क्योंकि यह जो प्रोसेस है उन्हीं लोगों के लिए है जो बच्चे घर पर पैदा हुए हैं। जो बच्चे हॉस्पिटल में पैदा होते हैं उनका जो जन्म प्रमाण पत्र है या तो हॉस्पिटल वाले बना के दे देते हैं या फिर अगर हॉस्पिटल वाले नहीं देते हैं तो उनका एरिया जो होता है, जिस एरिया में हॉस्पिटल पड़ता है उस एरिया का अगर हॉस्पिटल ग्राम पंचायत में पड़ता है तो उनका जो जन्म प्रमाण पत्र है ग्राम पंचायत से मिलता है सेक्रेटरी के थ्रू। अगर उनका जो हॉस्पिटल जो जिसमें जन्म हुआ था वह वाला हॉस्पिटल अगर नगर पालिका क्षेत्र में आता है तो उनका जो नगर पालिका क्षेत्र होता है वहां से मिलता है। अगर उनका जो जन्म है वो किसी नगर निगम क्षेत्र में हुआ है तो नगर निगम क्षेत्र में आपको जाना होता है और वहीं से आपका जन्म प्रमाण पत्र बन पाता है। इसके अलावा जहां पर भी आपका घर है उसका कंप्लीट एड्रेस आप यहाँ पे लिखेंगे, जहां पर बच्चे का जन्म हुआ था, हाउस नंबर लिखेंगे, स्ट्रीट नेम लिखेंगे, पोस्ट ऑफिस लिखेंगे, स्टेट सेलेक्ट करेंगे, डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे। आपकी सब डिस्ट्रिक्ट वगैरह आपने ऑटोमेटिक सेलेक्ट की होगी जब आपने साइन अप किया था, वो यहाँ पर ऑटोमेटिक आ जाएगी। आप यहाँ पर अपना पिन कोड डालेंगे। इसके अलावा सिंपली आप इसको नीचे स्क्रॉल करेंगे। जब आप नीचे स्क्रॉल करोगे तो उनके जो जिस बच्चे का आप जन्म प्रमाण पत्र बना रहे हो उसके जो फादर्स की डिटेल्स है वो अब आपको यहाँ पर देनी है। फादर का फर्स्ट नेम डालेंगे, मिडल नेम डालेंगे, लास्ट नेम डालेंगे। अगर फादर का आधार नंबर है आधार नंबर आप डाल सकते हैं, ईमेल आईडी डाल सकते हैं और मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर डालना है। इसके अलावा नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर आपको मदर की इंफॉर्मेशन देनी होगी। जो बच्चे के माताजी हैं उनका नाम आपको यहाँ पे डालना है, first name, middle name, last name, यहाँ पर आप अपना उनका आधार नंबर डालेंगे, यहाँ पर आप उनकी ईमेल आईडी डालेंगे, यहाँ पर आप उनका मोबाइल नंबर डालेंगे। इसके अलावा सिंपली आप इसको नीचे स्क्रॉल करेंगे। जब आप इसको नीचे स्क्रॉल करोगे यहाँ पर पूछा जा रहा है address of parent at the time of birth of the child, मतलब यहाँ पर अब आपसे पूछा जा रहा है कि जब बच्चे का जन्म हुआ था उस टाइम उसके जो पेरेंट्स थे, जो माता पिता थे, तो उनका जो एड्रेस था वो क्या था। तो यहाँ पर उनका जो भी कंप्लीट एड्रेस है, यहाँ पर उनका जो भी विलेज है उसका एड्रेस आप यहाँ पे लिखोगे। इसके अलावा नीचे आप स्क्रॉल करोगे, नीचे आपसे पूछा जा रहा है कि permanent address of the parent, ऊपर आपको करंट एड्रेस देना है और नीचे आपको परमानेंट एड्रेस देना है। अगर जो गार्ड जो बच्चे हैं उनके जिसका आप जन्म प्रमाण पत्र बना रहे हो उसके माता पिता का करंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस दोनों सेम है तो आप यहाँ पर टिक कर दोगे, ऊपर वाला ही एड्रेस यहाँ पर नीचे ऑटोमेटिक आ जाएगा। अगर उनका परमानेंट एड्रेस अलग है तो यहाँ पर आप उनका परमानेंट एड्रेस डाल सकते हैं। इसके अलावा सिंपली आप इसको नीचे स्क्रॉल करोगे, नीचे स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर आपको नेम डालना है, जो इस फॉर्म को फिल कर रहा है उसका नेम आप यहाँ पे डालोगे, यहाँ पर आप उसका एड्रेस डालोगे, यहाँ पर पिन कोड डालोगे और उसके बाद सेव पर क्लिक कर दोगे। के बाद आपके सामने इस तरीके का डैशबोर्ड आ जाएगा। तो अब आपको यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर पूछा जा रहा है टाउन और village of the resident of the mother, मतलब जो भी उसकी माताजी हैं जिसका आप जन्म प्रमाण पत्र बना रहे हैं उसका जो भी यहाँ पर एड्रेस वगैरह है वो आपको यहाँ से पूछा जाएगा कि वो विलेज से हैं या फिर किसी कस्बे से हैं, वो आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। इसके अलावा यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है फादर एंड मदर इंफॉर्मेशन। अब आपको यहाँ पर जो पेरेंट्स हैं उनकी जो डिटेल्स है वो आपको देनी है। यहाँ पर सबसे पहले उनका जो रिलीजन है वो हिंदू है, मुस्लिम है, जैन है, सिख है, ईसाई है, वो आपको सेलेक्ट करना है। उनका जो भी एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो आपको यहाँ पर ऊपर की तरफ फादर को सेलेक्ट करना है, फादर कहाँ तक पढ़े लिखे हैं। इसके अलावा नीचे यहाँ पर उनकी जो मदर है उनका एजुकेशन आपको सेलेक्ट करना है, मदर कहाँ तक पढ़ी लिखी हुई है। इसके अलावा जो उनका फादर है उनका बिजनेस क्या है, वो क्या करते हैं, वो आपको यहाँ से सेलेक्ट करना है। इसके अलावा उनकी जो मदर है वो क्या करती हैं, उनका जो भी बिजनेस है वो आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आप सारी डिटेल सिलेक्ट करने के बाद सिंपली अब आपको नीचे स्क्रॉल करना है। जब आप इसको नीचे स्क्रॉल करोगे, नीचे स्क्रॉल करने के बाद अब आपसे यहाँ पर अदर जो इंफॉर्मेशन है वो भी आपसे पूछी गई है। अदर इंफॉर्मेशन में सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर जिस भी बॉक्स में आपको स्टार लगा हुआ मिल रहा है रेड कलर का, सिर्फ आपको वही डिटेल्स फिल करनी है, बाकी की डिटेल्स को आप यहाँ पर स्किप कर सकते हैं, मतलब छोड़ सकते हैं। बाकी की डिटेल्स को यहाँ पर फिल करना कंपलसरी नहीं है। तो सबसे पहले यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि type of attendant of the delivery, मतलब जो डिलीवरी थी वो किस डॉक्टर ने की थी या फिर आपने ही की थी, घर पर किस प्रकार से डिलीवरी हुई थी, तो वो आप यहाँ से अपने हिसाब से सिलेक्ट करोगे। इसके अलावा डिलीवरी का मेथड आपसे पूछा गया है, डिलीवरी का जो मेथड है वो नॉर्मल था या फिर उनको बाद में जो हॉस्पिटलाइजेशन है उसके लिए एडमिट किया गया था, वो आप यहाँ से सिलेक्ट करोगे। इसके अलावा जब बच्चा पैदा हुआ था तो उसका जो वेट था वो कितना था वो आप यहाँ से लिखोगे, यहाँ पर लिख दोगे। इसके अलावा number of the childrens born above the number so far including this child, मतलब यह जो बच्चा पैदा हुआ था उससे पहले उनके कितने बच्चे थे वो आप यहाँ पे लिखोगे। इसके अलावा आप नीचे आओगे, यहाँ पर आपसे अपलोड रिपोर्टिंग फॉर्म पूछा जा रहा है, आप इसको ब्लैंक छोड़ देंगे। यहाँ पर रिमार्क भी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, अन्यथा आप इसको भी ब्लैंक छोड़ देंगे और उसके बाद सेव पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपने यहाँ पर जो भी डिटेल्स फिल की है उसका जो प्रीव्यू है वो आपको यहाँ पर दिखाया जाएगा, आप यहाँ पर देख सकते हो। अगर यहाँ पर सब कुछ सही है, जो आपने डिटेल्स दी है तो सब कुछ सही है, तो आपको यहाँ पर सबमिट पर क्लिक करना है। अगर आपने यहाँ पर डिटेल जो दी है इसमें कुछ गलत हो गया है, आप इसको एडिट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप एडिट पर क्लिक करके इसको एडिट कर सकते हैं। अगर सब कुछ सही है तो सिंपली आपको सबमिट पर क्लिक करना है।
उसके बाद अब आपके सामने यहाँ पर फॉर्म नंबर वन आ जाता है। अब आपको क्या करना है, सिंपली इसको नीचे स्क्रॉल करना है और नीचे स्क्रॉल करने के बाद अब आप देख सकते हो यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है नोट करके, यहाँ पर आपको एक जो इंफॉर्मेशन है वो आपको बताई गई है नोट, और यहाँ पर लिखा हुआ है please forward print out the this reporting form duly send along with supporting documents to the registered birth and death. जो भी आपका एड्रेस है, जो रजिस्ट्रार ऑफिस है, उसका एड्रेस आपको यहाँ पर दिया गया है। तो यहाँ पर मैं आपको समझा देता हूं आपको अब करना क्या है। यहां पर आपने जन्म प्रमाण पत्र के लिए Online अप्लाई कर दिया। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले इस वाले फॉर्म का आपको प्रिंट आउट लेना है। प्रिंट आउट लेने के लिए यहां पर आपको ऊपर प्रिंट का ऑप्शन मिल जाएगा, आप यहां से इसका डायरेक्ट प्रिंट आउट ले सकते हैं। अब आपको यहां पर जब इसका प्रिंट आउट आप निकलवा लोगे, उसके बाद यहां पर आपको सबसे पहले इसमें अपना साइन करना है। जब आप यहां पर अपना साइन कर दोगे, इस जगह आपको अपना साइन करना है और साइन करने के बाद नीचे आपको जो यहां पर एड्रेस बताया गया है, रजिस्ट्रार का जो ऑफिस है उसका जो कंप्लीट एड्रेस है, जो नगर निगम क्षेत्र है या आपका जो भी एड्रेस है, आपके एड्रेस के हिसाब से नगर निगम क्षेत्र या फिर नगर पालिका क्षेत्र, उसका जो कंप्लीट एड्रेस है वो आपको यहां पर नीचे बताया गया है। अब आपको क्या करना है, इस वाले फॉर्म को लेके इसका प्रिंट आउट निकाल के, इसके अलावा इसके साथ सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स लगा के, जैसे माता पिता का आधार कार्ड लगा के, इसके अलावा अदर कोई डॉक्यूमेंट लगा के, जैसे बच्चा पैदा हुआ था अगर हॉस्पिटल में उसको भेजा गया था तो हॉस्पिटल से आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स वगैरह दिए होंगे, कुछ स्लिप वगैरह दी होगी, वो उसके साथ लगा के आपको इस वाले एड्रेस पर, इस वाले रजिस्ट्रार ऑफिस में आपको इस वाले फॉर्म को जमा करवाना है। इसी के साथ सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स जमा करवाने हैं। उसके बाद आपका जो रजिस्ट्रार ऑफिस है वो आपकी डिटेल्स को वेरीफाई करेगा और वेरीफाई करने के तुरंत बाद ही वो आपको आपका जो जन्म प्रमाण पत्र है वो वहां से इश्यू करके आपको दे देगा। तो यहां पर जो जन्म प्रमाण पत्र Online अप्लाई करने का सिर्फ यहीं तक तरीका था, आपको एक बार रजिस्ट्रार ऑफिस जाना ही होगा। तो जो बच्चा अगर घर पर पैदा हुआ है, घर पर पैदा होने के बाद इस तरीके से आपको Online अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद आपको इस तरीके का प्रिंट मिलेगा, आपको इसको प्रिंट करना है और इस वाले फॉर्म को लेके आपको रजिस्टर्ड ऑफिस जाना है। आपके रजिस्टर्ड जो ऑफिस है उसका जो एड्रेस है वो भी आपको यहाँ पर दे दिया गया है। इस वजह से डायरेक्ट आपको इस वाले ऑफिस में जाना है, आपको कहीं पर भटकने की जरूरत नहीं है। आपके जो ऑफिस वाले हैं वो आपसे इस वाले फॉर्म को लेते हैं, आपके सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स लेते हैं और उसके बाद आपका बच्चा है उसका, जिसका भी आप जन्म प्रमाण पत्र बनवा रहे हो, उसका जन्म प्रमाण पत्र वो वहां से इश्यू करके दे देते हैं। यहाँ पर जो आपको जन्म प्रमाण पत्र मिलता है, अगर आप 21 दिन के अंदर, जब बच्चा पैदा होता है उसके 21 दिन के अंदर अंदर अगर आप यहाँ पर जन्म प्रमाण पत्र के लिए अप्लाई कर देते हैं तब तो आपको आपका जन्म प्रमाण पत्र फ्री मिल जाता है। लेकिन अगर आप 21 दिन के बाद इसके लिए अप्लाई करते हैं, 21 दिन के बाद जन्म प्रमाण पत्र बनवाते हैं, तो यहाँ पर आपको कुछ 5-10 रुपए का जो चार्जेज है वो आपसे, जो आपका रजिस्ट्रार ऑफिस है वो आपसे चार्ज कर सकता है। तो यहाँ पर जो बच्चा घर पर पैदा होता है या फिर जो बच्चे बड़े हो गए हैं जिनका पहले जन्म प्रमाण पत्र नहीं बना था और वो अब अपना जन्म प्रमाण पत्र बनवाना चाह रहे हैं, या फिर ऐसे लोग जिनको जो जन्म है वो कभी पहले हुआ था, 20-25 साल के वो हो गए हैं और जब उनका जन्म प्रमाण पत्र नहीं बना था और अभी उनको जन्म प्रमाण पत्र की जरूरत पड़ गई है तो वो इस तरीके से अपना जन्म प्रमाण पत्र बनवा सकते हैं। इसके अलावा जो बच्चे हॉस्पिटल्स में पैदा होते हैं, चाहे वो गवर्नमेंट हॉस्पिटल हो या फिर प्राइवेट हॉस्पिटल हो, आजकल ज्यादातर जो बच्चे हैं वो गवर्नमेंट हॉस्पिटल या प्राइवेट हॉस्पिटल्स में ही पैदा होते हैं, तो उनका जो जन्म प्रमाण पत्र है या तो उनका जो हॉस्पिटल है वो बनाकर दे देता है। अगर हॉस्पिटल उनका बनाकर नहीं देता है तो उनका जो हॉस्पिटल जिस एरिया में आता है, जैसे उनका हॉस्पिटल अगर नगर निगम क्षेत्र में आता है तो उनका जो जन्म प्रमाण पत्र है वो नगर निगम बना के देगा उस एरिया का। इसके अलावा उनका जो हॉस्पिटल है अगर नगर पालिका क्षेत्र में आता है तो उस नगर पालिका क्षेत्र में आपको जाना होगा, जहां पर हॉस्पिटल है उस वाले नगर पालिका में आपका जन्म प्रमाण पत्र मिल जाएगा। इसके अलावा अगर किसी बच्चे का जो जन्म है वो गांव के किसी हॉस्पिटल में हुआ है तो आपको उस वाले गांव का जो पंचायत होता है, ग्राम पंचायत होता है, उस वाली ग्राम पंचायत में आपको जाना है और वहां से जो आपका सेक्रेटरी वगैरह है वो आपको बच्चे का जन्म प्रमाण पत्र बनाकर दे देगा। तो यहाँ पर जो जन्म प्रमाण पत्र है वो किसी भी एज का आप किस प्रकार से बना सकते हो, उसका कंप्लीट प्रोसेस मैंने आपको समझा दिया है। उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा। Agar Video पसंद आया है वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें। इसके अलावा अगर आपको जन्म प्रमाण पत्र बनाने में किसी प्रकार की प्रॉब्लम आ रही है या फिर आपको किसी अदर टेक रिलेटेड प्रॉब्लम है और आप हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं तो उसके लिए डायरेक्ट आप हमें कमेंट कर सकते हैं, या फिर मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में INSTAGRAM और टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, वहां पर जाकर डायरेक्ट आप हमें INSTAGRAM और टेलीग्राम पर मैसेज कर सकते हैं, क्योंकि जो भी हमें वहां पर डायरेक्ट मैसेज करता है हम उनका हंड्रेड परसेंट रिप्लाई देने की कोशिश करते हैं।